तो आइए मैं आपके साथ आपका दोस्त रविंद्र कुमार बागपत से, और मैं आज आपको लेकर आया हूँ प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के जो प्रदेश सचिव है उनके मकान पर, उनके आवास पर आए हैं। और हमारा जो मुख्य उद्देश्य आने का है वो ये है कि आने वाली छः तारीख में एक धरना प्रदर्शन है सरकार की नीतियों के खिलाफ, सरकार की जो नीतियाँ हैं उनके खिलाफ धरना प्रदर्शन है प्रगतिशील समाजवादी पार्टी का, और इनको धरना प्रभारी बनाया गया है पार्टी ने। तो आइए हम उनसे जानते हैं आज कि धरना जो है वो कितने, क्यों रख, इस धरने का जो मुख्य उद्देश्य क्या है और आखिर क्या ऐसी ज़रूरत पड़ गई कि आज सभी जिलों में प्रगति समाजवादी पार्टी ने धरना प्रदर्शन का एक दिन निश्चित किया। धरना करने का जो एक मजबूर धरना करना पड़ रहा है, आखिर क्यों ये धरना करना पड़ रहा है और धरने के बाद आखिर पा, पार्टी और आगे इनकी पार्टी क्या नीतियाँ रहेगी, क्या जनता इनसे जुड़ने, क्यों जुड़े इनसे जनता और क्यों इनके साथ जनता चले, यही बात हम लेकर आए हैं। आइए मिलते हैं उन्हीं से।
मेरा नाम महेंद्र सिंह यादव है और नंगला हबीबपुर पिलाना ब्लॉक जिला बागपत से के रहने वाले हैं हम। और प्रगतिशील समाजवादी पार्टी का मैं प्रदेश सचिव हूँ और एक शिवपाल जी का मैं एक सिपाही हूँ।
जी, तो आ, आने वाली छः तारीख में आपका धरना है, वो जो धरना है वो किन बातों को लेकर है और किस किस जो समस्या, आखिर क्यों जरूरत पड़ी इस धरने की आपको?
श्रीमान जी, जो धरने की जो ज़रूरत पड़ी है, पूरे पिछहत्तर जिलों में धरना प्रदर्शन हो रहा है। प्रदर्शन भी हो रहा है, धरना भी दिया जा रहा है कि जो सरकार की नीतियाँ हैं वो बिल्कुल ख़राब हैं। आजकल महंगाई का जो इन्होंने वादा करा है, महंगाई चरम सीमा पे पहुंच चुकी है। महिलाओं को निकलना दुर्लभ हो रहा है। आवारा पशुओं का ये बुरा हाल है कि किसान जो है बिल्कुल परेशान है। खेतों की जो है सब खेत जो है बेकार कर दिए हैं। बिल्कुल किसान बिल्कुल परेशान है। गन्ने का भुगतान हो नहीं पा रहा है। पुलिस का जो है कोई कहीं पुलिस जो है कोई कार्रवाई नहीं कर पा रही है। बा, बाकी की तो ये समझो कि ये विफल है सरकार।
तो अब आप लेकर आए हैं या शिवपाल सिंह को एक मजबूरन एक अपना संगठन खड़ा करना पड़ा, तो उस संगठन से जनता क्यों जुड़े और जनता आपके साथ क्यों चले, क्या नीतियाँ पार्टी की ऐसी है, क्या लेकर आए?
श्रीमान जी की शिवपाल सिंह एक जमीनी नेता हैं और किसान के घर से वो पैदा हुए हैं और ज़मीनी उन्होंने जो है ये समझो ऐसे कार्य करे हैं। जब शिवपाल जी सरकार में थे तो उस समय उनके पास में सिंचाई विभाग था, पीडब्ल्यूडी विभाग था, राजस्व विभाग था। जिस समय शिवपाल जी पीडब्ल्यूडी विभाग के वो कैबिनेट मंत्री होते थे, उस समय ये समझ लीजिए कि रोडों का जाल बिछा दिया। पूरे उत्तर प्रदेश में हर जगह रोडों का जाल बिछा दिया। झूठी सरकार जो अभी आई है, ये निकम्मी सरकार जो अभी आई है, ये बिल्कुल बेकार सरकार जो अभी आई है कि हम 15 जून तक आ, सारे जो है गड्ढे मुक्त कर देंगे, ऐसा कहीं कुछ नहीं हुआ। लॉलीपॉप दिखा के जो है ये झूठ बोल बोल के ये सरकार अभी आई है। शिवपाल जी के पास में सिंचाई विभाग था और सिंचाई विभाग में ये समझो कि पूरा पूरे उत्तर प्रदेश का पानी नहरों का फ्री कर दिया था। जो ट्वेल हैं वो बिल्कुल फ्री कर दी थी। किसान जो है बड़े खुशहाल था और अभी ये समझो कि बदहाली के कारण जो है तो शिवपाल जी में जो अभी जनता उनसे जुड़ रही है, जनता उनके जो है ये समझो कि किसान का नेता है, वो किसान का बेटा है, किसान का नेता है और हर चीज़ किसान की करता है, नौजवानों की करता है, दलित की करता है, पिछड़ों की करता है। इसी लेके जो शिवपाल जी।
अच्छा, अब मैं एक बात बताना चाहता हूँ, आपको याद दिलाना चाहता हूँ, 2014 में, 14 से पहले सरकार समाजवादी पार्टी की थी उत्तर प्रदेश में और शिवपाल सिंह पर भी उन पर प्रभार था, तो आखिर ऐसी क्या कारण है कि 2014 में नकार दिया पार्टी को, उत्तर प्रदेश सरकार में विफलता हाथ लगी और भाजपा का परचम लहराया प्रदेश में। क्या नीतियाँ, जब इतना काम आपके पार्टी ने किया है, उस समय शिवपाल जी उस पार्टी में थे, समाजवादी पार्टी में थे, 2014 में फिर हार का सामना करना पड़ा, क्या कारण ऐसे रहे?
देखो, आ, हार के जो हार का सामना जो करना पड़ा है, ये तो सरकार आती रहती है जाती रहती है, लेकिन नरेंद्र मोदी जी जो हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी हैं, वो एक ऐसे जुमलेबाज हैं कि वो खाना खाते हैं तो उसमें झूठ बोलते हैं, जो कहीं रास्ते को जाते हैं उसमें झूठ बोलते हैं।
अच्छा, मैं अब बातें आपको कहना बातें बताता हूँ कि जो महागठबंधन बना है, महागठबंधन बन चुका है और क्या ये गठबंधन पीएम का दावेदार आप किस, क्या मायावती को एक्सेप्ट कर पाएगी जनता या महागठबंधन मायावती को पीएम के रूप में देखना चाहिए?
देखो, ऐसा है कि महागठबंधन जो बना है, अभी पहले महागठबंधन बना है, उसके बाद में जन जीत के आएगी, तब उसके बाद में जो भी पीएम का दावेदार होगा वो पीएम बनेगा।
क्या मोदी को ये गठबंधन टक्कर दे पाएगा, रोक पाएगा मोदी के? जो मैं देखता हूँ कि अभी बंगाल में एक रैली की मोदी ने, वहाँ पे जो ग्राउंड था वो छोटा पड़ गया, भीड़ जा रही है, तो मैं उस रूप को देखना चाहता हूँ, क्या मोदी का जो विजय रथ है उसको रोक देगी या महागठबंधन?
मोदी को उखाड़ फेंकेगा महागठबंधन भी, और प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के बिना कोई भी केंद्र में सरकार नहीं बनेगी, ये हम बता रहे हैं आपसे।
अच्छा, मैं एक चीज़ और बताना, पूछना चाहता हूँ, जो अभी बजट पेश हुआ है, जो इनके मंत्री ने, वित्त मंत्री जो पीयूष गोयल है, उन्होंने एक बजट पेश किया। अभी अंतिम बजट मानता हूँ मैं तो अभी सरकार का अंतिम बजट पेश हुआ, तो उसमें ये बजट को आप कहाँ तक किसान के हित में देखते हो और कहाँ तक जनता के, आम लोगों के हित में देखते हो?
श्रीमान जी, इस बजट को जो देख रहे हैं तो हाथी के मुंह में जीरा है
जी।
ये केवल किसानों का बेवकूफ बनाना, जनता को लॉलीपॉप देना और इन्हें करना धरना कुछ नहीं है। इनको कुछ नहीं करना धरना है। ये बजट बिल्कुल विफल है। इसी वजह से धरने कार्य ये सब जो जो है करना पड़ रहा है। ये बिल्कुल बेकार सरकार है, निकम्मी सरकार है, ये सब बेकार है।
तो आइए हम अभी कुछ और पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं, पदाधिकारी हैं, आइए उनसे भी बातें करते हैं। प्रगतिशील समाजवादी पार्टी का धरना है और उसी के अनुरूप आज एक मीटिंग रखी गई है। यहाँ पर हम भी उपस्थित हुए, हमने आज जाना और देखा। तो
यादव जी के जो उनका रुझान है हमारा पार्टी का, हम उनके कार्यकर्ता रहे पहले से ही, जब हम समाजवादी में थे तब भी और आज भी। वो विकास पुरुष हैं, नौजवानों का, किसानों का ख्याल रखने वाले हैं, अपने एक एक कार्यकर्ता का जो उनसे जुड़े हुए हैं उनका मान सम्मान रखते हैं।
तो आप मानते हो कि आने वाले टाइम में ये पार्टी बढ़ पाएगी और जनता चुनोगी, पार्टी को वोट देगी जनता?
पार्टी को वोट भी देगी और इसके बिना कोई सरकार बनेगी भी नहीं, माननीय शिवपाल जी के बिना।
तो पार्टी का जनाधार आगे बढ़ेगा, तो क्या मानते हो आप, शिवपाल सिंह यादव जी है, उन्होंने पार्टी बनाई है, तो जनता उनसे क्यों जुड़ेगी?
बहुत ज़्यादा बढ़ेगा।
क्या वो चीज़ लेकर आएंगे जनता के लिए अलग?
उनसे आज भी बहुत लोग युवा युवा जुड़ रहे हैं, सब कार्यकर्ता जुड़ रहे हैं, उनके काम के प्रति उनका लगन, पार्टी के प्रति सबकी सब लगे रहे हैं उसी में।
तो जो धरना प्रदर्शन है, इसमें आप जो आने वाली छः तारीख में है, उसको कहाँ तक मानते हो, उससे क्या प्रभाव पड़ेगा आपकी जनता पर या जिले पर, आपके जो यूथ पर?
हमारे यूथ पर यहाँ से जो हमारी मेन ज़िले की प्रॉब्लम है और प्रदेश की प्रॉब्लम है, सब है हम रख रहे हैं। ये सरकार सुन नहीं रही है हमारी बात को, तो हम इसीलिए माननीय हमारे अध्यक्ष जी का आदेश है कि इन बहरी सरकार के कान खोल लो, तो हम उनके कान खोलने का काम करेंगे छः तारीख में।
तो जनता से क्या आप एक आह्वान, क्या एक जनता को क्या एक आह्वान करना चाहते हो जनता से कि छः तारीख में पहुँचे? और
जनता से मैं यही कहना चाहूँगा, सबके किसानों को, मजदूरों को, सभी के लिए वहाँ से जाना चाहिए, माननीय शिवपाल जी की नीतियों पर चलना चाहिए।
तो धन्यवाद। तो बने रहिए हमारे साथ और हम अभी पार्टी के कुछ कार्यकर्ता हैं, उनके साथ बातें करते हैं, उनके साथ उनके पास आपको लेकर चलते हैं। तो ये पार्टी के कार्यकर्ता हैं, क्या नाम है जी आपका?
सुनीता यादव।
तो सुनीता यादव जी, आप बताइए, जैसे कि छह तारीख में आपने पार्टी ज्वाइन की है, पार्टी में आप काम कर रहे हो, क्या लगा आपको शिवपाल सिंह के लिए कि वो अच्छा करेंगे जनता के लिए?
देखो, पहले हम नेताजी के चुनाव में भी रहे, हम उनके साथ भी दिया, लेकिन उनकी शिवपाल की बुराई बर्दाश्त ना हो पाई।
जी, तो अब आप जुड़े हो पार्टी से, तो शिवपाल जी से क्या ऐसा लगाव है या क्या उनकी नीतियाँ हैं जो उनसे जुड़ने का मन करा?
शिवपाल जी ने पहले भी बहुत अच्छे काम किए हैं, सरकार वही चलाते थे और आगे भी अच्छा ही करेंगे वो, सबके साथ में, किसान के साथ में, सबकी नौजवान के में नौकरी वोकरी सबको।
तो धन्यवाद। तो आइए हम कुछ और पार्टी के कार्यकर्ता उनसे मिलते हैं। क्या नाम है जी आपका?
मेरा नाम सुभाष चंद।
आइए सुभाष चंद्र जी जो पार्टी से हैं और नेत्रहीन हैं, और आइए मैं उनसे, ये पार्टी से जुड़े हैं और मैं उन्हीं से बात करता हूँ। तो आइए, जो शिवपाल सिंह यादव जी ने एक पार्टी बनाई है, आप उसमें कार्यकर्ता हो, तो उनकी क्या नीति आ रही है, आपको अच्छा लगा, उनके साथ जुड़ने का मन करा आपको?
उनकी नीतियाँ ये रही जी, जो पहले सरकार उन्होंने चलाई थी और जो उन्होंने कह दिया वो करा। इस सरकार ने जो कह दिया वो कुछ नहीं करा, लेकिन वो आज भी ऐसे हैं जो कह देते हैं वो कर देते हैं।
तो अब आगे जनता उनको क्यों उनके साथ जुड़ेगी, क्या वो उनके साथ आपको अच्छा लगा उनमें, क्या उनके पास ऐसी चीज़ है, ऐसी उनकी जो अब मैं मानता हूँ पार्टी चलाने के दमखम है कि जनता उनसे जुड़ेगी और ये पार्टी आगे चल के सफल होगी?
वो जनता इसलिए जुड़ेगी उनसे कि वो हर वर्ग के जो जिसके लायक है उसका हक दिलाने के लिए खड़े हुए हैं, और चाहे वो दलित वर्ग है, चाहे वो किसान है, चाहे वो पढ़ा लिखा समाज है, चाहे कोई भी है। इस सर, इस सरकार ने तो, बीजेपी ने तो सब बेरोजगार बना दिए, पढ़े लिखे भी, किसी को कोई हक नहीं दिया, सभी को ये कह दिया भाई पकौड़े बेचो। पढ़े लिखे भी पकौड़े बेचेंगे तो अनपढ़ क्या बेचेंगे?
जी। तो
इस सरकार का ये मकसद है प्रगतिशील समाजवादी का कि जो जिस वर्ग, जो वर्ग जिसके लायक है उसको सारा उसका हक मिलेगा ही मिलेगा।
तो तो महागठबंधन बनाया है, पर जो महागठबंधन जुड़ा है, क्या मोदी के विजय रथ को रोक देगा ये गठबंधन?
हाँ हाँ, बिल्कुल रोकेगा, मोदी के को भी रोकेगा। और ये गठबंधन इतना आगे बढ़ेगा, इतना आगे बढ़ेगा कि आने वाली बाईस सरकार में तो ये देख लो आप, ऐसा धमाका करेगा कि चप्पे चप्पे पे शिवपाल का ही नाम होगा।
धन्यवाद, thank you. हम आज आए हैं जो आने वाली छः तारीख में प्रगतिशील समाजवादी पार्टी का एक धरना है। हर, मैं तो कहता हूँ उत्तर प्रदेश के सभी जिलों में ये धरना रखा गया है और सरकार के जो नीति है उनके खिलाफ धरना है। तो आइए मैं पार्टी के कुछ कार्यकर्ता है जो धरने के लिए आह्वान कर रहे हैं, गांव-गांव जाकर जोड़ रहे हैं लोगों को, आइए उन्हीं से मिलते हैं। क्या नाम है जी आप?
मेरा नाम मेरा नाम रमेश कुमार।
अच्छा, तो आप मैं आप पार्टी से जुड़े हो शिवपाल सिंह जी?
जी।
तो जैसे कि मैं कहता हूँ पार्टी से आप जुड़े हो, शिवपाल सिंह में ऐसे क्या लगा आपको कि ज, उससे पहले भी वो पार्टी से समाजवादी पार्टी में रहे हैं, समाजवादी पार्टी का प्रदेश में सरकार भी रही है, तब वो आपके लिए क्या कर पाए और आप आगे क्या कर सकते हैं?
पहले भी शिवपाल जी ने काफ़ी कुछ किया, हर हर वर्ग के लिए किया। उनकी मेहनत को देखते हुए आज प्रगतिशील समाज पार्टी समाजवादी पार्टी से हम जुड़े हैं। नेताजी एक अच्छे सबका ध्यान रखने वाले कर्मठ राजनीतिज्ञ हैं।
तो जो छः छः तारीख में जो धरना है, तो अब उस धरने को आप कहाँ तक ये सफलता को एक पार्टी को क्या एक नई लीड देगा धरना जो आप?
सौ के सौ परसेंट।
तो इस पर धरने
हमारी हर कोशिश रहेगी, फुल जोश जोश के साथ जाएँगे।
अब आगे क्या क्या नीतियाँ है जो पार्टी के आगे लोग इससे जुड़ेंगे, क्या लेकर आए हैं शिवपाल सिंह यादव जी जनता को जोड़ने का एक फार्मूला क्या है उनके पास ऐसा?
मैं ये तो अब पार्टी की काफ़ी सारी नीतियाँ हैं, तो मैं उनका एक कैसे डिटेल बताऊँ।
जी thank you. तो आइए बने रहिए FELICITY TV के साथ। अभी पार्टी के जो प्रदेश सचिव है, आइए उनसे जानते हैं कि अब उनका क्या आह्वान है, धरने को मजबूत बनाने के लिए वो क्या कर रहे हैं और आगे दो दिन बचे हैं, धरने में ज़्यादा से ज़्यादा भीड़ जुटाने का उनका एक अहम मकसद है और ये भी टारगेट मिला हुआ होगा जो पार्टी से कि ज़्यादा से ज़्यादा जोड़ना है, प्रभारी बनाएंगे धरना के। तो आइए उन क्या आप नीति लेकर चले कि वहाँ पे जाकर धरना में एक भीड़ को एक रूप दिखा सको।
देखो जी, हमारी जो धरने की जो नीति है, पार्टी की जो नीति है और हमारी जो संगठन की नीति है, सबसे बड़ी बात हमारा संगठन बहुत मजबूत है। चाहे उसमें महिला विंग है, पिछड़ा वर्ग है और प्रमुख महासचिव हैं, अपना जिलाध्यक्ष है और कम से कम ये समझो कि 40-50 ट्रैक्टर और ट्रैक्टरों की ट्रॉली जो है भर के और जो है गाड़ियाँ मोटरसाइकिल से मार्च करते हुए और धरना प्रदर्शन के पास जाएंगे और इतना बड़ा धरना करेंगे कि अपनी मांगे जो हैं वो पूरी की पूरी मानी जाए। डीएम जी को, डीएम साहब को अपनी ज्ञापन देंगे जो मान्य राज्यपाल जी के लिए होगा।
तो अब मैं कुछ बातें जानना चाहता हूँ, आप जैसे कि धरने में क्या मुख्य बातें ऐसी रहेगी जिनके खिलाफ आप खड़े हुए हों? क्या ऐसी बातें हैं जो आप सरकार में, मोदी सरकार के जो खिलाफ ये धरना है, वो क्या क्या बातें आप लेकर आए हैं, क्या क्या पॉइंटों पर आपका धरना है?
देखो, मोदी जी की, माननीय मोदी जी हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, मेरे भी प्रधानमंत्री हैं। और मोदी जी जो है झूठ बोलने में नंबर एक खिलाड़ी हैं, उनसे बढ़िया कोई झूठ कोई और नहीं बोल पाता है। दूसरी बात जो है ये समझो कि उन्होंने कहा था कि जब मैं हमारी सरकार आएगी तो पंद्रह पंद्रह लाख रुपए हर आदमी के खाते में होंगे। और ये समझे कि जनधन का खाता खुलवाया और पंद्रह पंद्रह लाख रुपए के लिए लोगों ने ये भोली भाली जनता से ब्लैकमेल करके और सरकार बना बैठी, कहीं कुछ नहीं है।
तो अब जो धरने के जो मुख्य बिंदु रहे हैं आपके, उनके बा, बा, उनके विषय में जानना चाहता हूँ।
देखो, दलित समाज बिल्कुल परेशान है, दलित समाज बिल्कुल परेशान है, पिछड़े जो है वो बिल्कुल परेशान है, मुस्लिम मुसलमानों के ऊपर तो ऐसे अत्याचार हो रहे हैं कि उनका जीना दुर्लभ हो रहा है। दूसरा जो हमारे किसान जो खेती बाड़ी कर रहे हैं, गाय और जो है ये समझो कि योगी और मोदी घूम रहे हैं, सारी फसलें नष्ट कर दी हैं, परेशान हो रहे हैं आवारे पशुओं के कारण, बिल्कुल जो है सत्यानाश कर दिया, किसान जो है बर्बाद हो चुका है।
तो अब मैं कुछ पार्टी के विषय में बात करता हूँ। प्रगतिशील समाजवादी पार्टी है, बहुत बड़े नेता रहे शिवपाल सिंह यादव जी। तो अब उनकी आगे क्या नीतियाँ रहेगी जो पार्टी को मजबूत बनाने के लिए क्या एजेंडा लेकर आई है पार्टी, क्यों पार्टी से जनता जुड़ेगी?
शिवपाल जी एक जमीनी नेता हैं, शिवपाल जी एक जमीनी नेता हैं और वो किसान से बिलोंग करते हैं कि जब शिवपाल जी जो है जिस समय पढ़ाई करते थे, पढ़ाई करने के बाद में खेत में जाते थे और ये समझो कि दोनों बैल लेके और उस साइड से जो उन्होंने ज्वार का गड्ढा काटा और अपने सिर पर रखा, दोनों बैलों को ला के पानी पिलाया और फिर जो है अपना पार्टी का प्रचार करा तो समाजवादी पार्टी खड़ी हुई। उसके बाद में अभी जो जनता उनसे क्यों मिलना चाहती है, क्योंकि वो जमीनी नेता है, जो कहते हैं उस काम को करते हैं। नौजवानों के लिए उन्होंने रोजगार, हम जो है ये समझो कि सड़क पड़क का हमें ध्यान इतना नहीं है, बच्चों के लिए सबसे पहले रोजगार देना है। हर घर से एक बेटा एक बेटी, ये जो है हमारे माननीय शिवपाल जी, जो कि उन्हें जवाहरलाल नेहरू के बाद में उन्हें चाचा जी के नाम से जो जाना जाता है, तो चाचा जी जो है वो हर घर से एक एक बच्चा, एक लड़का और एक लड़की नौकरी का जो है वादा करा है। और मैं जो दलित हैं, दलित पिछड़े हर समाज को, मुस्लिम पिछड़ा वर्ग सभी को जो है लेकर चलने वाले शिवपाल चाचा हैं।
तो आइए मैं आखिरी में एक बात जाना, आप पार्टी के तरफ से, पार्टी की ओर से आप इस जनता को, बागपत की क्षेत्र की जनता को क्या संदेश देना चाहते हो पार्टी के?
पार्टी की तरफ से और अपनी भी तरफ से, अपने जो है संगठन है, मेन चीज है कि संगठन, और हमारा जो संगठन है बागपत का बहुत ही क्रमश और जुझारू संगठन है और अपनी जनता के लिए यानी कि 24 घंटे जब भी आवाज मारेंगे हम पूरा संगठन तैयार है।
तो आइए मैं आज हमने जाना जो प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के जो प्रदेश सचिव है, आज हमने उनके पास आए, उनके आवास पर बातें की, उनसे मिले। उन्होंने मोदी की नीतियों को बड़े विस्तार से देखा और बताया कि जुमलेबाज सरकार है, सरकार ने जनता आज परेशान है, हलकान है। तो आइए आने वाले समय में बताया कि प्रगतिशील समाजवादी पार्टी आगे बढ़ेगी और जनता के लिए काम करेगी, हर कार्यकर्ता जनता के लिए खड़ा रहेगा। तो कुछ और बातें जानते पार्टी के विषय में और आ, क्या पार्टी का आगे चल के क्या जनाधार रहा।
देखिए, जनाधार की बात यह है कि पूरा उत्तर प्रदेश शिवपाल चाचा के साथ हो चुका है। पिछहत्तर जिले में ऐसा बिगुल फूक चुका है कि शिवपाल सिंह यादव जिंदाबाद, प्रगतिशील समाजवादी पार्टी जिंदाबाद। अभी शिकोहाबाद में जो रैली हुई है वो रैली नहीं है, रैला हुआ है। और ये समझिए कि पाँच लाख की कम से कम भीड़ थी। और आने वाला बाईस, दो हजार बाईस में माननीय शिवपाल सिंह जी उत्तर प्रदेश के शासक होंगे, मुख्यमंत्री होंगे और जनता का भला बाती, हर बिरादरी का कोई जो है जात पात का नाम और निशान नहीं है, हर बिरादरी का काम करेंगे, नौजवानों का नौजवानों का काम करेंगे, दलितों के ऊपर अत्याचार बिल्कुल नहीं होने देंगे, मुसलमानों के ऊपर अत्याचार बिल्कुल नहीं होने देंगे। हर काम के लिए जो है शिवपाल चाचा जी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री होंगे 2022 में।
धन्यवाद। तो ये आज हम प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के कुछ पदाधिकारियों से मिले हैं और अब हम कार्यकर्ताओं से मिलते हैं। कार्यकर्ताओं की क्या रुझान है पार्टी के प्रति और क्या पार्टी की जो नीतियाँ जो उन्हें जोड़ रही है पार्टी से। तो क्या नाम है जी आपका?
मदन सिंह।
तो मदन सिंह बताइए, प्रगतिशील समाजवादी पार्टी से आप जुड़े हो, क्या खासियत लगी आपको पार्टी में?
देखिएगा, हमारे जो शिवपाल जी हैं, उन्होंने समाजवादी पार्टी के लिए बहुत अच्छा काम किया था और इतना अच्छा काम किया था कि इस समाजवादी पार्टी को ऊंचे लेवल तक ले गए, लेकिन शिवपाल जी को धोखा दिया और धोखा देने के बावजूद मतलब उनको दरकिनार कर दिया गया और उन्होंने ऐसे ऐसे मतलब वो मोड पे आए कि उन्होंने सोचा कि मैं अभी भी समाजवादी पार्टी से जुड़ा रहूं, अभी भी जुड़ा रहूं, लेकिन उनको जो है प्रोफेसर राम गोपाल जी ने जुड़ने का नामो निशान मिटा दिया उनका समाजवादी पार्टी से और उनको मतलब आगे मतलब अपना दल बनाने के लिए एक मजबूर मजबूर करना मजबूर होना पड़ा और उन्होंने जो है प्रगतिशील समाजवादी पार्टी लोहिया को मतलब एक उत्तर प्रदेश के अंदर चमकाने के लिए और किसानों और नौजवानों और गरीबों और मजदूरों के लिए संघर्षशील बनाने के लिए जो है उन्होंने प्रगतिशील समाजवादी पार्टी का गठन किया है।
तो पार्टी की क्या ऐसी नीतियाँ रहेगी कि जनता आपसे जुड़ेगी, आपके साथ चलेगी?
जो समाजवादी पार्टी के लिए संघर्ष किया है शिवपाल जी ने, वो ही नीति, उनसे भी ज्यादा तगड़ी नीतियों को लेकर प्रगतिशील समाजवादी पार्टी चलेगी और नौजवानों के लिए और किसानों के लिए संघर्षशील करते हुए आगे बढ़ेगी।
दलित पिछड़े
तो अब पार्टी का क्या एजेंडा है? मुख्य अब जैसे कि चुनाव आ रहे हैं पार्टी के, तो आपको बहुत कम समय मिला है, पार्टी अभी नई नई पार्टी है, तो क्या आपकी नीतियाँ रहे, क्या तैयारियाँ हैं?
हम सब हम सबसे ज़्यादा जो है दलितों के लिए, गरीबों के लिए, मजबूर मजदूरों के लिए और किसानों के लिए मतलब संघर्ष करेंगे। और जो गन्ना, बकाया गन्ना भुगतान है उसके लिए हमारी जो पार्टी है वो छः तारीख में धरना प्रदर्शन करने जा रही है और हम दिखा देंगे कि हाँ, हम मतलब प्रगतिशील समाजवादी पार्टी जो है वो मजदूरों के लिए, किसानों के लिए और नौजवानों के लिए जो है आगे बढ़ने का काम कर रही है।
तो धन्यवाद। हम हम आज आए हैं उनके आवास पर, प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के जो जिला महासचिव, तो क्या नाम है?
जी। किरण पाल यादव।
किरणपाल यादव जी। आइए अभी उन्हीं से जानते पार्टी के विषय में। नवनिर्मित वे जिला महासचिव हैं। आइए अब हम उनसे जानते हैं कि उन्होंने पार्टी ज्वाइन की है, शिवपाल सिंह यादव जी से वो जुड़े हैं, तो क्या नीतियाँ उन्हें पसंद आई शिवपाल सिंह यादव की जो बातें हैं, उनके जो कार्य शैली है, उन्हें क्या पसंद आया है कि वो पार्टी से जुड़े?
देखिए, मैं सबसे पहले तो ये बात कहूँगा कि मेरा नाम किरण पाल यादव, प्रगतिशील समाजवादी पार्टी जिला महासचिव, और मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि प्रगतिशील समाजवादी पार्टी जिला बागपत सबसे ज़्यादा तो इस पार्टी ने रोज़गार सबसे ज़्यादा दिया, किसानों के हित में काम किया। और मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि मेरे पास मिनी कामधेनु डेयरी, ये सब उन्हीं ही की देन है, शिवपाल यादव जी की देन है। और इस डेयरी देने से करीबन दस आदमियों को रोज़गार मिला।
तो अब जब वो प्रगतिशील समाजवादी पार्टी में आज उन्होंने अपनी अलग पार्टी खड़ी कर दी है, पहले वो समाजवादी पार्टी के जो काम करते थे, लेकिन आज उनकी अलग पार्टी है। अब अलग पार्टी को क्या जो समाजवादी पार्टी का स्तंभ उन्होंने खड़ा किया था, क्या वही स्तंभ दोबारा से प्रगतिशील समाजवादी पार्टी वहां तक पहुंच पाएगी?
ज़रूर पहुंच पाएगी।
तो क्या नीति है, क्या एजेंडा आपकी पार्टी का जो ये पार्टी को आप खड़ा कर दोगे और इसको मजबूत बना दोगे?
हमारा एजेंडा ये है कि हम छः तारीख में दिखा देंगे कि हमारा एजेंडा क्या है। हम हम करीबन यहाँ पे हमारा बागपत में धरना है, हम करीबन 20 से 30 ट्रैक्टर आदमी को भर के लेके जाएंगे।
अच्छा, तो जो आपका जो धरना है ये छः छब्बीस छः तारीख का, इसमें आपको क्या आपकी मांग है, क्या आप रखोगे और मोदी सरकार के खिलाफ क्या ऐसी बातें है जो?
मोदी सरकार के खिलाफ ये बात है कि हमारे छोटे किसान से लेके बड़े किसान तक बिल्कुल बर्बाद कर दिया है। और हम इस पार्टी में इतनी मेहनत करना चाहते हैं कि अगली सरकार हमारे प्रगतिशील समाजवादी पार्टी श्री शिवपाल यादव जी ही रहेंगे।
इसमें ये कहना चाह रहे हैं।
तो अब मैं ये कहना चाहता हूँ कि आपकी क्या नीतियाँ हैं पार्टी की कि जनता आपसे जुड़ेगी, आपको वोट देगी, आपके साथ चलेगी?
हमें पूरा विश्वास है कि जनता हमारे साथ ही रहेगी,
क्या बातें लेकर आएँगे आपकी जो जनता आपके साथ चलेगी?
क्योंकि ये किसान के हित में ही काम करते हैं। सबसे बड़ी तो बात यह है, रोजगार देते हैं, किसान के हित में काम करते हैं। आज तक भी किसान से अलग कोई काम ही नहीं किया।
कि अब मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ, महागठबंधन बनाया है शिवपाल सिंह यादव जी, उसमें जो ममता बनर्जी ने एक महारैली की थी उसमें शिवपाल सिंह यादव भी पहुँचे दिखाई दिए, लेकिन अखिलेश और मायावती का जो गठबंधन हुआ उसमें कोई सीट दूसरी पार्टी को नहीं दी गई है।
जी
उसमें आपके पार्टी का क्या नीति आप आगे चलकर काम करेगी? महागठबंधन में ही चुनाव लड़ा जाएगा पार्टी की ओर से या फिर अलग पार्टी अपने कार्य अपने जो प्रत्याशी खड़ा करेगी आने वाले?
अगर हमें सम्मानजनक सीट मिलेंगी तो लड़ेंगे,
देखिए, अगर हमें सामानजनक सीट मिलेंगी तो हम लड़ेंगे, नहीं तो
नहीं तो सारी ना तो सारी सीटों पे चुनाव लड़ेंगे।
तो मोदी सरकार का बजट आया है, आपने देखा होगा किसान को एक फोकस रहा, किसानों को उन्होंने छः छः हजार रुपये की एक धनराशि और महिलाओं को चालीस हजार रुपये, तो बजट के लिए आप क्या कहोगे बजट?
जी। देखिए, ये सबसे ज़्यादा दिखावटी है, ये जो कहते हैं वो करते नहीं है। सबसे बड़ी तो बात यह है, जो कहते हैं करते ही नहीं है।
तो क्या मोदी सरकार अब आने वाले चुनाव में जो 2022 का चुनाव है तो मुख्यमंत्री के तौर पर आपकी क्या नीतियां रहेगी और मुख्यमंत्री का क्या आपकी पार्टी खड़ी हो पाएगी 2022 तक, क्या आपका संघर्ष रहेगा?
जी। नहीं हो पाएगी।
दो हज़ार बाईस।
2022 तक तो हमारी पार्टी बनेगी, प्रगतिशील समाजवादी पार्टी बनेगी, माननीय शिवपाल जी मुख्यमंत्री बनेंगे।
तो धन्यवाद। के साथ रविंद्र कुमार, FELICITY TV बागपत से, और आज हम आए हैं प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के जो जिला अध्यक्ष, बागपत से जिला अध्यक्ष हैं मनोज यादव जी, उनके पास आए हैं। आइए उन्हीं के से जानते पार्टी की नीतियों के विषय में। अभी नवनिर्मित जिला अध्यक्ष बने हैं, पंद्रह बीस दिन एक महीना हुआ है, तो मैं उनसे जानना चाहता हूं कि पार्टी की ऐसी क्या नीतियां आपको पसंद आई शिवपाल सिंह यादव जी की कि आपको पार्टी से जुड़े, और क्यों आप पार्टी से आप जुड़े हो? अपना नाम और जिला अध्यक्ष। बोलो, बोलो।
मैं मनोज कुमार यादव, प्रगतिशील समाजवादी पार्टी बागपत का जिलाध्यक्ष। चाचा शिवपाल यादव जी ने मेरे को नियुक्त किया है और मुझे चाचा शिवपाल की कुछ आदतें अच्छी लगी हैं जो कि बहुत अच्छी सभी के लिए लोहिया जी के विचारों के समीप हैं वो, और उसी के लिए मैं प्रगतिशील समाजवादी पार्टी से जुड़ा हूँ।
तो अब पार्टी की मैं वो आपसे जानना चाहता हूँ, शिवपाल सिंह यादव जी ने पार्टी बनाई है, तो आगे क्या नीतियाँ ऐसी है पार्टी की जो जनता उससे जुड़ेगी, आपके साथ चलेगी?
जो लोहिया जी के आदर्शों पे ही चलेंगे, जो लोहिया जी बोलते थे, जो लोहिया जी चाहते थे, उस हिसाब से कार्य पार्टी कर रही है और उसी पे ही हम भी सभी का सम्मान करेंगे और सभी के साथ में रहेंगे।
तो आपके कंधों पर जिले का एक भार है, जिला अध्यक्ष के रूप में आपको यहाँ पे एक बागडोर पार्टी ने दी है, तो उस बागडोर को आपको किस तरह से संभालोगे और इस जनता को अपने साथ जोड़ने के लिए क्या प्रयास आपके रहेंगे?
अभी संघर्ष करेंगे और पार्टी नई बनी है, कुछ संघर्ष जरूरी है। पूरे हमारे यादवों के गांव में, पूरे यादवों के गांवों को इकट्ठा करेंगे, समझाएंगे। कुछ टाइम तो लगेगा पार्टी को, सभी जातियों को जो जोड़ेंगे। और
तो जैसे कि आपको प्रगतिशील समाजवादी पार्टी ने आपको जिला अध्यक्ष का एक भार आपको दिया है, ये एक बहुत बड़ा पद है। तो अब मैं ये जानना चाहता हूँ, आप इस जो पार्टी ने आपको भार दिया, ये जो पद दिया है, जिम्मेदारी आपको सौंपी है, अब उसको कैसे निभाएंगे और जनता को अपने साथ कैसे लेकर चलोगे कि आपको एक स्तंभ यहाँ पर आपकी पार्टी का खड़ा हो जाए?
सभी वर्गों से, सभी जातियों से, सभी के साथ में मिलजुल के चलेंगे, सभी के साथ में संघर्ष करें, सभी के साथ में संघर्ष करेंगे और हर आदमी से, किसान से, नौजवान से, सबसे मिलेंगे और पार्टी के सब लोहिया जी के कार्यों को उनके मद्देनज़र रखते हुए उनको सबको बताएंगे और संघर्ष से ही जो शिवपाल जी ने, जैसा शिवपाल जी ने संघर्ष किया है, उसी विचारधारा पे चलेंगे।
बहुत अच्छे। तो मैं अब आगे आपसे जानना चाहता हूँ कि आने वाली छः तारीख में आपका एक धरना है बागपत में, बागपत ज़िले में मुख्यालय पर, तो उस धरने में आपको एक जिम्मेदारी दी है, आपको एक भीड़ दिखानी है, पार्टी को मजबूत बनाना है, तो उसके लिए क्या तैयारियां हैं आपकी?
सभी से संपर्क में है, हर गांव से संपर्क में है, हर बिरादरी से संपर्क में है, हर जाति से संपर्क में है और ज़्यादा से ज़्यादा जन सैलाब ले जाने की कोशिश करेंगे। ट्रैक्टर, घोड़ा, गाड़ी, धरना में जो मोटरसाइकिल, स्कूटर जो जैसे पहुंचेगा, ये सोच सभी से ही, सभी कार्यकर्ताओं से जो जुड़े हुए हैं सभी से ये बोला ज़्यादा से ज़्यादा कलेक्टर कलेक्ट्रेट में पहुँचे।
जी। अब मैं आगे बात आपको बढ़ाना चाहता हूँ और कुछ बातें पूछना चाहता हूँ आप जिलाध्यक्ष हैं बागपत से, और मैं जानना चाहता हूँ जैसे कि महागठबंधन बना है तो क्या गठबंधन ये सफल हो जाएगा? पार्टी को जो मजबूत पार्टी में मानते हो भाजपा पार्टी एक मोदी का नाम है, मोदी की लहर है, तो उस विस्तार से आपको कहाँ रोक पाएगा आप उसको, कहाँ पर आप देखते हो अपने गठबंधन को और मोदी सरकार?
गठबंधन हुआ है, गठबंधन जो है वो सभी भाजपा को छोड़ के तकरीबन सभी गठबंधन में हैं, तो सब भाजपा को ही रोकने के लिए सब प्रयास कर रहे हैं और हम भी भाजपा भगाओ वाली नीति अपना रहे हैं, बस यही।
तो अब जैसे कि अखिलेश समाजवादी पार्टी और बसपा में गठबंधन हुआ है, दो सीटें छोड़ दी है कांग्रेस के लिए, तो अब शिवपाल सिंह यादव जी महागठबंधन से जुड़े हैं, उनके लिए कोई सीटें का अभी तक कोई तालमेल नहीं बैठा है, कोई सीट नहीं दी गई, तो तो अब महागठबंधन आप देखते हो रोके हुए भाजपा को, लेकिन मोदी को कैसे रोक पाओगे जब गठबंधन में किसी और पार्टी के लिए, आपकी पार्टी के लिए जगह नहीं है, आपकी पार्टी को कोई सम्मानजनक माला सीट या कुछ अभी आवंटित नहीं की गई है।
जो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी शिवपाल यादव जी का आदेश होगा, शायद मैं अपनी जानकारी से शायद ये है कि सभी उत्तर प्रदेश की सभी सीटों से हमारे कैंडिडेट लड़ेंगे और एक नेताजी की सीट छोड़ के, मुलायम सिंह यादव जी की सीट छोड़ के, नेताजी की सीट छोड़ के, बाकी सब जगह से उत्तर प्रदेश की हर सीट पे हमारा प्रत्याशी होगा। और
तो अब आगे मैं आपको एक बात पूछना चाहता हूँ कि जनता के लिए क्या आप एक आह्वान करना चाहते हो जनता से पार्टी से जुड़ने के लिए, और पार्टी की नीतियों के बारे में क्या जनता को बताना चाहते हो आगे, जो आपका आगे चलकर आपकी पार्टी को मजबूत खड़ी होगी, तो आप जनता से क्या आह्वान करना चाहते हो पार्टी के लिए?
जनता से यही आह्वान करना चाहते हैं कि जो किसान मुद्दे हैं, बिजली के बिल हैं और गन्ने का पेमेंट है, ये इतनी सारी जो चीज़ें हैं, इन सब के लिए हम धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और इन्हीं समस्याओं को लेके हम जनता से मिलेंगे कि भाई ये सब हमारे साथ में जुड़ो। तो
जी। तो अब मैं बजट पर आपकी राय लेना चाहता हूँ, जो बजट आया है, जो केंद्र सरकार ने बजट पेश किया है, तो इस बजट के विषय में क्या आप कहना चाहते हो?
ये तो एक सब सब कुछ जो है एक जुमला है और उसमें चुनावी जुमला है और ज़ीरो है बजट जी इसमें किसानों के लिए
अच्छा जैसे किसानों को अभी छह हजार रुपये सालाना का एक प्रावधान दिया है बजट में।
सोलह रुपये कुछ पैसे डेली के बनते हैं, सोलह रुपये पैंतीस पैसे के करीब। तो सोलह रुपये पैंतीस पैसे में किसान क्या करेगा डेली में?
अब आने वाला जो चुनाव होगा, सूबे में का मुख्यमंत्री का जो चुनाव होगा, आपको क्या शिवपाल सिंह यादव जी नेताजी को सीट देंगे? मुलायम सिंह यादव जी का अपने सर पे हाथ रखा है, तो क्या पार्टी की जो मुख्य बागडोर है आने वाले 2022 में मुख्यमंत्री का चुनाव है, तो उसके विषय में आपको क्या राय है? मुख्यमंत्री का जो चुनाव आएगा, सूबे का जो मुख्यमंत्री का 2022 का जो टारगेट है, वो आप कहाँ तक लेकर चलते हो आपकी पार्टी?
2022 में शायद ये वोटर, वोटरों को हम अपना बनाएँगे, हर समस्या को सुलझाएँगे और शायद आने वाले 2022 में चीफ मिनिस्टर चाचा शिवपाल यादव होंगे।
तो thank you. तो कैमरामैन राहुल मैकिन के साथ मैं रविंद्र कुमार, FELICITY TV बागपत।